थे। लिमिटेड ऑप्शन है, इन्हीं में चलना पड़ेगा ना आपको।
हाँ तो ये
तो अभी ये है, अभी जो है हाँ। एक मिनिमम कॉमन एजेंडा जिसको कहते हैं, अभी वो क्या है? वो है कि Bihar को आगे बढ़ाना है, Bihar ka vikas करना है, Bihar को लेकर चल। और हाँ, जैसा आप लोग समझ रहे हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि 24 की तैयारी, तो ठीक है, उसमें कोई हर्ज नहीं है, किसी महत्वाकांक्षा किसी भी हो सकती।
अच्छा सर, आपने आपने 2021 में कहा था कि कि नीतीश कुमार पीएम मटेरियल है।
मैं नहीं कह रहा हूँ नीतीश बाबू की ऐसी कोई महत्वाकांक्षा है।
अब आप चूँकि टीएमसी में हैं सर, तो वहाँ भी एक टीपीएम मटेरियल है ममता बनर्जी। तो अब आप चूँकि दीदी को थोड़ा करीब से देख रहे हैं और नीतीश जी को बहुत करीब से देख चुके हैं, तो ज्यादा बढ़िया पीएम मटेरियल कौन है, नीतीश जी या दीदी?
<laughs> देखो, मैं सर्टिफिकेट इशू करने वाला कौन हूँ, कौन बढ़िया पीएम मटेरियल है, ये तो भारत की जनता डिसाइड करेगी। जहाँ तक ममता बनर्जी का सवाल है, उन्होंने तो खेला होबे का नारा देके जिस तरह से परखच्चे उड़ाया रूलिंग पार्टी को, और रूलिंग पार्टी के gun power, goon power, money power, muscle power के दुरुपयोग को उन्होंने नेस्तनाबूद कर दिया वहाँ पे। जिस तरह से जीत के आई, इतनी सीटें लेकर आई, इतनी सीटें लेकर आई कि आज पूरे हिंदुस्तान में नहीं, पूरे विश्व में एक रोल मॉडल उभर कर आई हैं वो, बन कर आई हैं वो iron lady, true leader of the masses in true sense. आज उसी तरह से नीतीश बाबू भी आज इतना सामने सबकी कसौटी पे इतना खरा उतरे हैं वो कि आज लोगों की दुआएँ उनके साथ हैं, लोगों की अपेक्षा उनके साथ है। तो मैं ये कहता हूँ कि जैसे राहुल का मैंने कहा लार्जेस्ट पार्टी है, अब ये जो सब फ्रंट रनर्स हो गए, ये सब फोर फ्रंट में आ गए, अब इनका जो है आने वाले कल को या आने वाले वक्त में इनका भारत की जनता फैसला कर देगी।
पर सर, पर सर किसी गाड़ी में, पर सर किसी शत्रु सर, शत्रु सर किसी गाड़ी में चारों चक्के तो आगे नहीं लग सकते ना sir.
और फिक्र मत कीजिए एक विकल्प का। हम लोग बचपन से सुनते थे, सुशांत आप भी सुनते थे कि after Nehru who, after Lal Bahadur Shastri who, after Indira Gandhi who.
sir आपने चारों चक्के बता दिए एकदम झमाझम टाइट। एक ममता बनर्जी हो गई, एक राहुल गांधी हो गए, एक आपने नीतीश जी बता दिया, एक केसीआर या अरविंद केजरीवाल पकड़ लें। अब चार में से दो या दो ही चक्का ना आगे लगेगा सर, दो को तो पीछे जाना पड़ेगा कॉम्प्रोमाइज करने के लिए।
अरे तो वो दो पे ही फैसला करने दो ना लोगों को, भारत की जनता को। आप और हम क्यों परेशान हो रहे हैं सुशांत? अभी हम लोग बचपन से क्या विकल्प आ जाता है अपने आप, विकल्प आ जाता है। आप खुद देखो ना, नेहरू के बाद कौन, लाल बहादुर शास्त्री के बाद कौन, आफ्टर इंदिरा हु, और हर बार एक अच्छा विकल्प आता गया। क्या मोदी जी के बारे में किसी ने पहले सोचा था क्या? वो भी चीफ मिनिस्टर, तीन बार के चीफ मिनिस्टर, नीतीश कुमार आठ बार के चीफ मिनिस्टर हैं, कम बेसी मिलाकर। तो ये, ये तो अब आने वाला वक्त।